नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super coaching IAS by testbook में। तो दोस्तों, आप लोगों ने mg motors के बारे में तो सुना होगा। mg मोटर की कई गाड़ियां भारत में आती हैं, MG Hector, MG Gloster, MG Astor, और काफी सक्सेसफुल रहा है india में इनका सफर। दोस्तों वैसे तो एमजी का फुल फॉर्म है मॉरिस गराज, लेकिन ये एक्चुअल में Chinese state owned car company की सब्सिडरी है। स्टेट ओन्ड यानी सरकारी, तो चाइनीज सरकारी कंपनी है SAIC, साइक मोटर्स, उन्हीं की ये सब्सिडरी है एमजी, और जिस नाम से india में बेची जाती है। किसी जमाने में ब्रिटिश कंपनी हुआ करती थी, लेकिन अब india में साइक मोटर्स ने एंट्री लिया है एमजी ब्रांड के द्वारा, जिससे कहीं ना कहीं उनका जो चाइनीज प्रेसिडेंस है, जो चाइनीज ओनरशिप है, वो छुपता है एक तरीके से कंज्यूमर्स में। जो भी है, इनके खिलाफ सरकार ने एक जांच शुरू की है, जिसको न्यूज में भी आपको देखने मिलेगा, कवर किया जा रहा है। तो न्यूज में है दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने अपने रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के द्वारा mg motors के डायरेक्टर और mg motors के ऑडिटर डिलॉइट दोनों को ही समन किया है, और उन्होंने कहा है कि कुछ ऑडिट रिकॉर्ड्स में कुछ डेफिशिएंसी है जो उन्होंने अपने प्रोब में डिस्कवर किया है। एमजी मोटर ने भी कहा है जी हां, हमें भी एक नोटिस मिला है जिसके अंतर्गत क्लैरिफिकेशंस की आवश्यकता है कि इतने सक्सेसफुल जो इनका रन रहा है अब तक भारत में, उसके बावजूद इन्होंने 2019-20 में लॉस क्यों सफर किया, ऑपरेशनल लॉसेस क्यों हुए इनको, डिस्पाइट द फैक्ट ये लोग इतने सक्सेसफुल रन इनका रहा है, और इस बात को mg motors ने भी कबूला है। तो दोस्तों ये जो पूरा ऑडिट चल रहा है, ये ऑलरेडी मैंने एक वीडियो कुछ दिन पहले आप लोगों के लिए बनाया था, जिसमें कहा था कि चाइनीज कंपनीज जो भारत में है उन पर सरकार की पैनी नजर है। आपको याद होगा मैंने बताया था कि एक इंक्वायरी चल रही है देश भर में, वो सारे कंपनीज जिनके बोर्ड में चाइनीज नेशनल्स हैं। इससे पहले ओप्पो, शाओमी, वीवो, इन सबको भी नोटिस दिया गया था, सर्व किया गया था, इन्वेस्टिगेशन भी हुआ था, कहा गया था कि ये ड्यूटी इवेड कर रहे हैं, और उसी के अंतर्गत अब शिकंजा mg motors पर कसा गया है। तो एमजी मोटर के कंपनी डायरेक्टर को समन किया गया है under the section 207 of the companies act 2013। ये सेक्शन कहता है कि जो रजिस्ट्रार है उनको, रजिस्ट्रार और द इंस्पेक्टर है उनको अथॉरिटी है कि वो जो बुक्स हैं किसी भी कंपनी के उसको कॉल कर सकते हैं कि इसको एक बार हम इंस्पेक्शन करेंगे और इसको फर्दर स्क्रूटिनाइज करेंगे। जाहिर सी बात है mg motors ने भी कुछ जवाब दिया है। mg Motor India ने कहा है कि हम law abiding professionally managed company है, हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स कंप्लायंस के हम मेंटेन करते हैं, हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स ऑफ गवर्नेंस भी हम मेंटेन करते हैं, और ट्रांसपेरेंसी से हम कमिटेड हैं, ट्रांसपेरेंसी के लिए हम कमिटेड हैं। हम टोटली गवर्नमेंट अथॉरिटीज के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं सारे इश्यूज में, और जो भी records registrar of the companies को चाहिए वो हम within the demanded time frame उनके समक्ष रख भी देंगे। इसके सिवा इन्होंने कहा जो हमारे ऊपर एलिगेशन है कि एक साल में प्रॉफिटेबल क्यों नहीं हुए, एक साल में despite being so successful operational losses क्यों आया? तो इस पर उन्होंने कहा है कि देखिए भारत इतना कॉम्पिटिटिव मार्केट है जहां पे कई बड़े-बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज भी स्ट्रगल किए हैं और अपना बिजनेस वाइंड अप किए हैं। तो उस माहौल में, उस माहौल में किसी कंपनी के लिए पहले ही साल में प्रॉफिटेबल होना, गिवन दी फैक्ट इतना ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, दिस इज नॉट पॉसिबल. ये इम्पॉसिबल है किसी भी कंपनी के लिए फर्स्ट ईयर में ही प्रॉफिटेबल हो जाना। और उन्होंने कहा कि हम ग्लोबल मल्टीनेशनल है, हमारे जो बुक्स हैं Indian audit, Indian accounting standards के अनुसार मेंटेन किए जाते हैं और डेलॉइट जैसे रेप्यूटेड ऑडिट फर्म के द्वारा ऑडिट भी किए जाते हैं। तो यहां पे आपको बताना चाहूंगा mg motors एक ब्रिटिश ब्रांड है, मॉरिस गराजेस 1924 का आप देख सकते हैं, सिंस 1924 है। फिर होता ही हुआ है दोस्तों 2019 में mg motors India एंटर करती है, पर उससे पहले आप देखें तो mg motors को खरीद लिया था साइक मोटर्स ने। साइक कौन है? तो Shanghai automotive industry corporation motor corporation limited, SAIC motor. ये चाइनीज स्टेट ओन्ड है, सरकारी है और china की लार्जेस्ट ऑटोमेकर है। china में ऑडी से लेके स्कोडा से लेके उन सभी की गाड़ियों का लाइसेंस्ड वर्जन आप देखें तो साइक मोटर्स ही china में बनाती है। तो साइक अगर आप देखें तो इंडियन मार्केट में एमजी मोटर ब्रांड के थ्रू 2019 में एंटर की। एमजी मोटर कार्स बहुत सक्सेसफुल रहे हैं, इंडियन कंज्यूमर्स पसंद भी किए हैं और कंपनी का एक प्रपोजल था कि आने वाले दिनों में और कैपिटल लेके आना है सो that वो फर्दर एक्सपैंड कर सके, इंडियन मार्केट में अपनी पकड़ और मजबूत कर सके। लेकिन इसको एक रोड ब्लॉक सफर करना पड़ रहा है। आपको याद होगा जब कोविड का पीक चल रहा था उस वक्त भारत सरकार ने एक रेगुलेशन बनाया था और रेगुलेशन के अनुसार वो सारे कंट्रीज जो कि लैंड बॉर्डर india के साथ शेयर करते हैं, जैसे china, जैसे पाकिस्तान, जैसे बांग्लादेश, उनसे यदि कोई भी इन्वेस्टमेंट भारत की ओर आ रहा है तो वो सारा इन्वेस्टमेंट अब ज्यादा स्क्रूटिनी से गुजरेगा भारत सरकार के। जाहिर सी बात है mg motors ने भी अप्रूवल डाला है कि हम साइक मोटर्स यानी china से इन्वेस्टमेंट लाना चाह रहे हैं with respect to MG Motors in India, लेकिन सरकार ने अब तक अप्रूवल नहीं दिया है और इस वजह से mg motors फर्दर एक्सपैंड भी नहीं कर पा रही है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अब वो ऑल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ कैपिटल की भी तलाश में है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। तो यहां से आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगे। इसके सिवा टेस्टबुक सुपर कोचिंग में आपको मिलता है साथ india के सुपर टीचर्स का। सुपर टीचर्स आप देख सकते हैं ये वो हैं जो कि दशकों से इस एग्जाम के लिए बच्चों को प्रिपेयर कर रहे हैं, स्टूडेंट्स को प्रिपेयर कर रहे हैं और इनके सैकड़ों की तादाद में इनके स्टूडेंट्स ने एग्जाम भी क्लियर किया है। तो ये जो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाते हैं वही कंटेंट हम आपको देते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, आपको हमारे सब्सक्रिप्शन में मिलता है जीएस, ऑप्शनल, आंसर राइटिंग के प्रोग्राम्स हैं, वैसे ही सीसैट के प्रोग्राम से, यानी कंप्लीट पैकेज आपको मिल रहा है। और सुपर टीचर्स के द्वारा भी 30 प्लस वीडियो कोर्सेज हैं, 550 प्लस मॉक टेस्ट हैं, 500 प्लस स्टडी नोट्स हैं, 1000 प्लस डेली लाइव क्लासेस हैं। तो ये सब आपको मिलेगा जब आप हमसे जुड़ेंगे। और डेली लाइव क्लासेस तो हो ही रही हैं। जो सब्सक्रिप्शन की कीमत है दोस्तों, एक साल की सब्सक्रिप्शन की UPSC CSE की कीमत है छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। ये तब है जब आप कूपन कोड kinjal यूज करते हैं, जिससे आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। और साथ ही साथ हमारे जो फ्री कोर्सेज जो मैं रन करता हूं, ज्योग्राफी, एनवायरमेंट, आप उसको भी सपोर्ट कर सकते हैं जब आप सब्सक्रिप्शन कोड kinjal का इस्तेमाल करते हैं।